आप में से जितने भी लोगों ने वीडियो प्ले करी है, अगर मैं उनसे पूछूं कि आपके जीवन का अभी आने वाला मकसद क्या है, तो वो केवल एक ही बात कहेंगे, सर अपकमिंग cgl 2023 का एग्जाम क्रैक करना। फिर मैं उनसे कहूंगा कि cgl 2023 के टीयर 1 के एग्जाम में तो केवल 100 दिन रह गए हैं, क्या आप 100 दिन में SSC cgl का एग्जाम निकाल सकते हैं, वो भी अच्छे स्कोर के साथ, मनचाही पोस्ट के साथ? देखिए, अगर आप एक बिगिनर हैं, बिल्कुल फ्रेशर हैं, उस, आपने इससे पहले कभी किसी जनरल कंपटीशन की तैयारी नहीं करी और आप पढ़ाई में भी उतने अच्छे नहीं हैं, तो मैं कहूंगा कि ये थोड़ा मुश्किल काम है, लेकिन ये नामुमकिन नहीं है। ऐसे बहुत सारे लड़के हैं जिन्होंने तीन-तीन मंथ की तैयारी में भी SSC cgl निकाला है और अच्छी पोस्ट पे अच्छी रैंक के साथ निकाला है। तो ये बात बिल्कुल पॉसिबल है, लेकिन आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना होगा। पहली बात की पैटर्न चेंज हो चुका है। इस वीडियो में मैं आपको जो मैंने पिछले एक महीने में इतने सारे टॉपर्स से बात करी है और मैं इतने सारे अच्छे स्कोरर सिलेक्टेड लोगों से मिला हूं, उनके बेसिस पे ये 5 मिनट की स्ट्रेटजी मैं आपको दूंगा, इसको एंड तक सुनिएगा। पहली बात कि पैटर्न चेंज हो चुका है और आपका SSC cgl का जो टीयर 1 होता है, 25 25 25 क्वेश्चन जैसे उसमें आने हैं, 100 क्वेश्चंस, ये क्वालिफाइंग है। तो क्वालिफाई कोई भी बच्चा कर सकता है अगर आप दिन में तीन साढ़े तीन घंटे भी पढ़ाई करो, 3 महीने तक लगातार, कुछ भी जो आपको मन में आ रहा है पसंद वो भी आप पढ़ोगे तो टीयर 1 क्वालिफाई कर दोगे। लेकिन क्वालिफाई करने से कुछ नहीं होगा। असली जो कहानी है, जो असली जंग है, वो टीयर 2 की है। तो सबसे पहले आपको दिमाग में ये हिट करके रखना है कि I am not preparing for tier 1, I am preparing for SSC CGL tier 2। आपको टीयर 2 को एग्जाम ध्यान में रख के ही तैयारी करनी है कि सिलेबस सेम, थोड़ा बहुत क्वेश्चन ही नंबर ऊपर ज्यादा हैं और मेरे दोस्तों लेवल सेम रहेगा। और अब SSC cgl एक वन डे एग्जाम बन चुका है, इसमें कोई डिस्क्रिप्टिव नहीं, कोई इंटरव्यू नहीं, बस मेंस क्वालिफाई करिए, कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट पास करिए और आप सिलेक्ट हो जाएंगे। तो आपको मेंस को ध्यान में रख के तैयारी करनी है, स्टेप नंबर 1। आप ऐसा नहीं कर सकते कि भाई जैसे आप सपोज, अ, गणित के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो तो प्री का सवाल तो आप चुन चुन के लगा रहे हो और मेंस के सवाल को आप चुन चुन के छोड़ रहे हो। नहीं, ऐसा नहीं करना। ये उम्मीद बिल्कुल छोड़ दीजिए कि टीयर 1 के बाद आपको अच्छा खासा टाइम मिलने वाला है टीयर 2 की तैयारी के लिए। वो पिछले 2 साल में जो cgl हुआ है उसमें कोविड में जो बच्चे थे उनको जरूर 6-6 महीने मिल गए, लेकिन आपको 6 महीने नहीं मिलने वाले, हार्डली 2-2.5 महीने का समय मानिए। तो आप ये समझो कि cgl 2023 का पूरा प्रोसेस ही अगले 6 मंथ में कंप्लीट हो जाने वाला है। तो आपको 6 मंथ में अपने आप को पूरा निचोड़ देना है। ठीक है मेरे दोस्त, यहां पे मैंने लिखा भी है कि अगर आप इस एग्जाम को 100 दिन में क्रैक करना चाहते हो तो कंपटीशन SSC cgl में बहुत हाई है।
सीधी सी बात है, बहुत ज्यादा हाई कंपटीशन मैं क्यों कह रहा हूं हाई, क्योंकि इसको बीटेक वाले बंदे भी दे रहे हैं, एनआईटी वाले भी दे रहे हैं, इवन आईआईटी वाले भी बच्चे दे रहे हैं। अब बताओ एक बीए का बालक और एक आईआईटी का, आईआईटी मुंबई का बालक कैसे कंपटीट करेगा बताइए। ऐसा नहीं कि बीए वाला नहीं निकाल सकता या आईआईटी वाले का सिलेक्शन निश्चित है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन एक स्ट्रेटजी होनी चाहिए, ठीक है ना। ये प्रॉपर एक माइंड गेम है, केवल मेहनत का खेल नहीं है दोस्तों। और दूसरी बात कि इसमें रिपीटर भी एग्जाम दे रहे हैं। आपको क्या लग रहा है कि जो 2021 में या 22 में लड़के सिलेक्ट हो गए हैं वो दोबारा नहीं पेपर देंगे? हमारे पास ही खुद इतने सारे लड़के हैं जो एक्साइज में लगे या कहीं और लगे, वो साउथ में पहुंच गए, अब उनको नॉर्थ आना है या दिल्ली आना है या अपने होम स्टेट में जाना, वो दोबारा से पेपर देंगे। मजबूरी वश भी लोग पेपर देते हैं। तो रिपीटर भी हैं, अच्छे अच्छे कॉलेज के बढ़िया बेसिक एजुकेशन वाले भी बच्चे हैं, और उनके साथ आपको कंपटीशन करना है, इसलिए SSC cgl में कंपटीशन बहुत ज्यादा है। लेकिन अगर आप मेहनत करोगे सिस्टमेटिक वे में और इस हिसाब से पढ़ाई करोगे कि मुझे केवल नौकरी लेनी है, मुझे ज्ञान नहीं लेना है, केवल नौकरी लेके आगे बढ़ जाना है, तो मेरे दोस्त आप cgl निकाल सकते हो, ठीक है ना। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगा। Point number 1, you have to be consistent towards study throughout the journey and take a pledge that I will take rest only after exam. आपको इंग्लिश में ना समझ में आया तो मैं हिंदी में बोल देता हूं। आपके पास 3 महीने का समय, अगर 3 महीने में से एक दिन, 2 दिन, 5-7 दिन भी आपने खराब कर दिए तो आप हजारों की भीड़ से पीछे हो जाएंगे। ओके, हजारों बच्चे ऐसे जो इन 3 महीने को अपने जीवन के सबसे कीमती और सबसे मेहनत वाले 3 महीने 100 डेज बना के मेहनत करेंगे। आपको ऐसा नहीं कि आप डेली 15 घंटे पढ़ाई करें, 16 घंटे पढ़ाई करें, यह बात बिल्कुल प्रैक्टिकल नहीं है, है ना। जो कहता है कि मैं डेली 18-18 घंटे पढ़ता था, सोता नहीं था, मैं तो निशाचर था, नींद नहीं ली 3 महीने तक, वो सब बकवास की बातें हैं। आपको डेली पढ़ना है, चाहे आप डेली 8 घंटे ही पढ़ो, 7 घंटे ही पढ़ो, पर डेली पढ़ो। जब तक आपका मेंस का पेपर नहीं हो जाता तब तक आप कसम खाइए कि मैं डेली, जितनी हमारे शरीर में ताकत है, हर किसी की कैपेसिटी अलग-अलग है, मैं 8 घंटे पढ़ सकता हूं, 10 घंटे या 15 घंटे डेली पढ़ूंगा, एक भी दिन खराब किए बिना। ये आप सबसे पहले सोचिए। Point number 2, for maths first of all you have to clear your basic of mathematics because it is very important section of CGL and it can fetch you high marks. दूसरी बात मैं कहना चाहता हूं कि जैसे cgl में 4 सेक्शन है, इंग्लिश, GS, मैथमेटिक्स और रीजनिंग। इनमें 100% स्कोरिंग जो सब्जेक्ट है वो मैथ्स है। रीजनिंग के भी 2-3 सवाल ऐसे होते हैं, आजकल एग्जामिनर जानबूझ के ऐसे 2-3 सवाल जरूर फंसाता है कि बच्चे उनको कर ही नहीं पाते, चाहे आप कितना पढ़ के जाएं। लेकिन मैथ्स 100% स्कोरिंग सब्जेक्ट है और मैथ्स में आप 100% स्कोर कैसे करोगे बताइए? मैथ्स में 100% स्कोर करना पता है क्यों जरूरी है? क्योंकि हजारों बालक ऐसे हैं जिनका 100% आता ही आता है, अगर वो कुछ भी ना पढ़ के जाएं तो आप उनसे पीछे रह जाओगे। तो दोस्त सबसे पहले आप अपने बेसिक्स कवर करिए। जितने भी चैप्टर मैथमेटिक्स में हैं, हर चैप्टर के फॉर्मूला, थ्योरी और उस पे एक बेसिक बेसिक सवाल कम से कम टाइप वाइज टाइप सीक्वेंस में आपको पढ़ना है। देख, हाँ ठीक है भाई। दूसरा कि हमने यूट्यूब पे एक सीरीज भी स्टार्ट कर सीरीज भी स्टार्ट कर रखी है, कंसेप्ट किंग सीरीज। अगर आप इसके बारे में जानते हो, जिसपे मैं डेली बहुत ज्यादा नहीं, मैं आपका बहुत ज्यादा समय नहीं लेता, ठीक है भाई। एक दिन में एक ही कंसेप्ट मैं आपको समझाता हूं, वो भी जो एग्जाम में सबसे ज्यादा रिपीटेड मोड में आते हैं। आप इस क्लास को जरूर अटेंड करें। 50-60 दिन की जैसे क्लास होगी तो मैं आपको गारंटी देता हूं कि 80-85%, 90% तक भी पेपर डायरेक्ट यहीं से फंस जाएगा, आपको अलग से कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। Don't go for practice session first. सबसे पहले आप अपने बेसिक स्ट्रॉन्ग करिए, चाहे वो आप किसी के क्लास नोट से कर सकते हैं, चाहे आपका कोई सीनियर जिसने क्लास नोट्स बना रखे हैं उनसे कर सकते हैं। दूसरा कि यूट्यूब से कभी भी आपका बेसिक सिस्टमेटिक वे में क्लियर नहीं होने वाला, बहुत ज्यादा पजल है, बहुत ज्यादा समय वहां पे कंज्यूम होता है, समय की बहुत कीमत है। आपकी किसी टीचर के साथ ट्यूनिंग बैठती है तो जस्ट आप उसकी जो है क्लोज क्लासेस में जाइए और उसके बेसिक बेसिक लेक्चर आप देखिए सीक्वेंस में। ये आपको दूसरा काम करना है। आगे चलेगा, you just need to go through last five year question paper. ये जो बात यहां पे लिखी हुई है, ये केवल मैं मैथ के लिए नहीं कह रहा, ये मैं Reasoning के लिए भी कह रहा हूं, English के लिए भी कह रहा हूं, जीएस के लिए भी कह रहा हूं, लेकिन मैथ्स के लिए मस्ट है। 2017 के बाद 2018 से टीसीएस ही आपका एग्जाम करवा रही है और टीसीएस का मेरे दोस्तों एक एक सेट ट्रेडमार्क है, उसकी फ्रीक्वेंसी फिक्स है अर्थमेटिक और एडवांस के सवालों को पूछने की। आपने अगर एग्जामिनर की उस फ्रीक्वेंसी को पकड़ लिया तो आपको पेपर काफी इजी लगेगा। आपको 2010, 11, 12, 13 के क्वेश्चन जो है सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। आप cgl की तैयारी कर रहे हैं तो सबसे पहले आप 2018 के बाद जितने भी पेपर हुए हैं 2022 तक cgl के, उन सभी क्वेश्चंस को लगाइए। लेकिन सारे क्वेश्चन को लगाना संभव नहीं है। जैसे सपोज cgl 2019 का आपको सॉल्व करना है तो उसमें तो भाई हजार सवाल होंगे, तो आप टॉप 100, टॉप 200 क्वेश्चन को उनमें से सॉल्व करिए। हमारा Telegram channel maths by gagan pratap है, आप वहां पे जाइए, मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ा हुआ है, वहां पे हर साल के बेस्ट क्वेश्चन की पीडीएफ मैंने डाल रखी है, आप उस पीडीएफ को डाउनलोड करो और उसी पीडीएफ को आप सॉल्व करो, ठीक है। इससे आपका टाइम बचेगा। प्री के साथ साथ कुछ बच्चे ऐसे कर रहे हैं पहले तो प्री देखना है, ऐसी बात नहीं है। cgl मेंस के सवाल भी आपको 2018 के बाद के अभी ही सॉल्व करने पड़ेंगे प्री से पहले। उसके बाद अगर आपके पास समय बचता है तो आप कुछ CHSL के या सीपीओ के या सीडीएस के क्वेश्चन लगा सकते हो, लेकिन सबसे पहले आपको cgl के पिछले पांच साल के बेस्ट क्वेश्चन सॉल्व करने, क्योंकि आप बेस्ट भी लगाओगे तो भी तीन चार हजार से ज्यादा सवाल आपके पास प्रैक्टिस के लिए होंगे। ये आपका तीसरा काम करना है। You have exactly three months from now. Your future is in your hand and change your बेरोजगार tag into officer at Government of India. आप समझ पा रहे हैं कि आपके पास केवल तीन महीने का समय है।
तो जितनी भी एनर्जी है आप इसको ऐसे लगाओ कि जो हमारा बेरोजगारी का टैग चलता आ रहा है, जिससे घर वाले भी हमको बार बार टॉन्ट मार देते हैं, रिश्तेदार भी, हमारे दोस्त भी, उसको खत्म करना है इसी साल। इसी साल बार बार सारे टीचर्स क्यों जोर दे रहे हैं? क्योंकि इस साल वैकेंसी अच्छी खासी आएंगी। अभी जरूर टेंटेटिव वैकेंसी साढ़े सात हजार है, लेकिन ऐसा नहीं है कि ये इतनी रहेंगी, ये वैकेंसी बढ़ के बहुत ज्यादा होंगी, डबल भी होंगी। ठीक है भाई, तो आप मेहनत कर लोगे तो कंपैरेटिवली चांस ज्यादा हैं आपके सिलेक्शन होने के। दूसरी, ignore negativity, there would be people who will always try to demoralise you, don't pay heed to them. देखो आपके आजू बाजू ना बहुत सारे लोग बातें फैलाने वाले होंगे, अरे वो बाजू शर्मा जी का भी लड़का है या ये विमल जी का भी लड़का है, पिछले चार साल के कंपटीशन की तैयारी कर रहा, कुछ हो ही नहीं रहा। तो ऐसे लोगों पे ध्यान मत दीजिए। आप ऐसे लोगों के एग्जाम्पल सेट करिए जिन्होंने फर्स्ट एक ही बार में फर्स्ट छोटी सी एज में इक्कीस बाईस साल की एज में cgl निकाला है। मैंने बहुत सारे टॉपर्स के इंटरव्यू लिए, आप चैनल पे जाकर देखो, आ, सत्यम है, अभी अनमोल है, वो बाईस तेईस तेईस साल के लड़के हैं जिन्होंने पह, पहले दूसरे अटेम्प्ट में cgl को क्रैक किया है, वो भी टॉप हंड्रेड रैंक के साथ। तो आप जो अच्छा एग्जाम्पल सेट कर चुके हैं उन लोगों से पॉजिटिविटी लीजिए, जो आपसे बकवास की बातें कर रहा है आप उसको बिल्कुल इग्नोर करिए। आप अपना एक शांत कमरा बनाइए। दूसरी बात कि अगर आपके पास लाइब्रेरी अवेलेबल है तो लाइब्रेरी एक अच्छा साधन हो सकता है पढ़ाई करने का, लेकिन वहां इन्वायरमेंट अच्छा होना चाहिए। लाइब्रेरी नहीं है, लाइब्रेरी में आपको पढ़ना पसंद नहीं, तो आप अपना घर में अकेला शांत रूम में पढ़ाई करिए भाई, ठीक है भाई, जहां पे आपको घर वाले बिल्कुल डिस्टर्ब ना करें। दूसरी बात, पावर ऑफ ए रूटीन। आपको ना एक रूटीन सेट करना होगा, रूटीन या फिर टाइम टेबल की हमारे पास तीन महीने का समय है, मेरे पास चार सब्जेक्ट है और मैं इन चार सब्जेक्ट को इस इस उसमें बांटता हूं कि भैया जैसे सपोज मैं जीएस तैयार कर रहा हूं कि पंद्रह दिन में हिस्ट्री पढ़ूंगा, पंद्रह दिन में पॉलिटी पढ़ूंगा, है भाई, और दस बारह दिन में ज्योग्राफी पढ़ूंगा, और जो मेरे पास लास्ट का एक महीना बचेगा मैं उसमें करंट अफेयर और रिवीजन करूंगा। तो इस तरीके से आपको अपने चारों सब्जेक्ट को टाइम टेबल के हिसाब से रूटीन में बांध लेना है। Develop a study timetable. Your study timetable should never count the number of hours. It should be target based. Example सौ क्वेश्चन इन मैथ्स। देखो एग्जाम्पल भी हमने दिया है मेरे दोस्त। आप डेली का एक टाइम टेबल फिक्स करो, वो घंटों के हिसाब से नहीं होगा मेरे दोस्त। आप जब भी रात को सोएं तो आप आप अपनी एक छोटी सी डायरी बना लीजिए, मोबाइल में नोट्स वाली ऐप आती है उस पर लिख लो कि भाई कल का हमारा टारगेट ये है, कल संडे है, मैं एक मॉक टेस्ट लगाऊंगा, मैं सौ वोकेबलरी याद करूंगा और जितनी वोकेबलरी मैंने अब तक याद कर रखी है मैं उसको रिवाइज करूंगा। इस हफ्ते जो भी करंट अफेयर में हुआ है मैं उसको करूंगा, ठीक है भाई। मैं गणित के सौ सवाल प्रैक्टिस करूंगा और मिक्स एलिगेशन मेरा नया चैप्टर चलने वाला है, मैं उसके बेसिक पढ़ूंगा। तो इस तरीके से आप रात को सोते समय अगले दिन के टारगेट सेट करके अपने दिमाग में सोए और अगले दिन उसको अचीव करें। टारगेट कभी इतना बड़ा ना बना ले कि जो पूरा ही ना हो, कि मैं गणित के 500 सवाल करूंगा, पिछले एक साल का करंट अफेयर कर दूंगा, वो वोकैबुलरी की एक किताब याद कर लूंगा। ये सब टारगेट आपको नहीं बनाने। छोटे छोटे टारगेट बनाएंगे और जब वो पूरे होंगे तो इंसान को खुशी होती है, और जब वो खुशी होती है तो उसका और धीरे धीरे वो टारगेट बढ़ाता जाता है, उसकी कैपेसिटी बढ़ती जाती है मेरे दोस्त। दूसरा, अब ये जो मैथ्स है मेरे प्यारे भाई, मैथ्स कम से कम अगर आप बिगिनर हैं, फ्रेशर हैं, गणित में थोड़े से कमजोर हैं, तो आपको डेली 3 से 4 घंटे गणित पढ़ने की जरूरत पड़ेगी। आप ऐसा नहीं है कि आप एक डेढ़ घंटा गणित पढ़ के काम चला लो, वो नहीं होने वाला। देखो ये कहानी हर बच्चे के लिए अलग अलग हो सकती है, ठीक है भाई। ये कहानी हर बच्चे की, मैं एक डेमो आपको बता रहा हूं कि आप इस तरीके से वीक में अपने गणित के सिलेबस को बांट लीजिए। जैसे किसी बच्चे को एडवांस मैथ से डर लगता है, वो एडवांस मैथ पढ़ता ही नहीं है, केवल अर्थमेटिक ही करता रहता है बार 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 बार। प्रॉफिट लॉस 4 बार पढ़ लिया, ज्योमेट्री एक भी बार पढ़ने की हिम्मत नहीं हुई। अगर आप cgl का एग्जाम दे रहे हैं तो आप ये मान के चले कि अर्थमेटिक और एडवांस दोनों का वेटेज बराबर बराबर है। इवन एडवांस का वेटेज ज्यादा हो जाता है कभी कभी। तो कि जैसे मैं एक हफ्ते ज्योमेट्री पढ़ूंगा, एक हफ्ते में अगले हफ्ते में मेंसुरेशन पढ़ूंगा, अगले हफ्ते ट्रिग्नोमेट्री पढ़ूंगा या अलजेब्रा पढ़ूंगा। आप ऐसे भी कर सकते हैं कि भाई मैं एक हफ्ते पर, पर, परसेंटेज और रेशियो पूरा करूंगा, अगले बार अगले हफ्ते कोई एडवांस का टॉपिक उठा लूंगा, अलजेब्रा। इस तरीके से एक एक वीक में आप एक टॉपिक का टारगेट बनाइए। जो टॉपिक ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे अर्थमेटिक में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, प्रॉफिट एंड लॉस, उस पर पूरी ऊर्जा लगाइए। अब जैसे सी I S I topic तो पहाड़ जैसा इतना बड़ा टॉपिक है, सवाल उससे एक आता है तो इसको थोड़ा लिमिटेड टाइम दीजिए। ज्योमेट्री से चार चार सवाल आते हैं तो आप इसको बहुत डेप्थ में जाके पढ़िए। एटलीस्ट थ्योरम्स आपको सारी पता होनी चाहिए। प्रैक्टिस अगर कम भी हो लेकिन बेसिक्स फॉर्मूला थ्योरम आपको सारी पता होनी चाहिए मेरे दोस्त, ठीक है भाई। How to prepare for reasoning. Reasoning भी एक ऐसा सब्जेक्ट है जो 100% स्कोरिंग है। देखिए अगर आपका आईक्यू अच्छा है, आपने बीटेक वगैरह की है, आप अच्छे कॉलेज से पढ़े हो, आपकी बचपन में स्कूलिंग अच्छी रही है, तो आपको रीजनिंग के लिए कोई अलग से कोचिंग की जरूरत नहीं है, ठीक है भाई। गणित अच्छा मतलब रीजनिंग अच्छी। ऐसा कोई लड़का आपको नहीं मिलेगा जो कहता हुआ यार मेरा गणित तो बहुत अच्छा है, रीजनिंग के सवाल नहीं होते। जिसका मैथमेटिक्स अच्छा है ऑटोमेटिकली उसकी रीजनिंग अच्छी होगी ही होगी। लेकिन अगर आपकी रीजनिंग कमजोर भी है, वो आपको बहुत डर लगता है, तो आप यूट्यूब से जो सिलेक्टेड चैप्टर उनको कवर कर सकते हो, या फिर कोई बुरी बात नहीं, आप एक टीचर से जहां से आपकी ट्यूनिंग बैठते हो उसका बैच लेकर आप पूरा सिलेबस पूरा कर सकते हो। दूसरा कि मॉक टेस्ट अभी डेली ना लगाएं, मॉक टेस्ट अभी वीकली लगाएं। जब आपका एग्जाम में एक महीना रह जाएगा, लास्ट के 1 मंथ में आप डेली एक मॉक टेस्ट लगाएं। Practice as much as possible to score good in it. If you are finding some topics difficult then you can refer YouTube. Take mock test every Sunday. Sunday Sunday अभी आप मॉक टेस्ट लगाइए मेरे दोस्त, ठीक है दोस्त।
चलिए, तो <clears throat> ये मुझे कुछ आपको बातें बतानी थी, अगर आप इनको फॉलो करेंगे तो डेफिनेटली आप अच्छा स्कोर करेंगे। और दूसरी बात की हम तो आपकी मदद के लिए तैयार हैं ही, मैथमेटिक्स में आपको अच्छा स्कोर बनाने दिलाने की गारंटी मैंने ली है पूरी तरीके से, चाहे वो यूट्यूब पे हो चाहे वो कैरिबल एप्लीकेशन पे हो। तो डेली मॉर्निंग में 10 बजे कंसेप्ट किंग सीरीज अटेंड करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आप 50 दिन भी वो क्लास कर लोगे तो आप 70 80 90 percent plus question easily solve कराओगे कम से कम मेहनत में। ठीक है, धन्यवाद भाई, चलो बाय।